क्या हाल चाल है angry bulls? So welcome back to the channel. I hope सबके ट्रेडिंग डेज बढ़िया जा रहे होंगे। मार्केट ऑलरेडी बहुत पीक पे चल रही है और uh, काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक्स मिल रहे हैं, रडार पे आ रहे हैं, ट्रेड करने में भी बहुत मज़ा आ रहा है। सो लास्ट टाइम मैंने शैल्बी शेयर करा था और बहुत इतने टेक्स्ट आ रहे थे कि यार शैल्बी चल नहीं रहा, वहीं रुका है, मूव ही नहीं कर रहा है, कुछ मूवमेंट नहीं आ रही है। फाइनली आज शैल्बी चल गया। I think बहुत लोगों के uh, दिल में ठंडक मिल गई होगी यार एक सौ पंद्रह रुपये वाला एक सौ चौदह रुपये पे दिया हुआ स्टॉक चलो अब एक सौ सत्ताईस अट्ठाईस तो आ ही गया। अभी आ, क्या है शैल्बी में स्टीम अभी बची है, मुझे लगता है कि थोड़ी सी और मूवमेंट होनी चाहिए। आ, वीडियो में डिस्कस करा था, अगर आपको ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए तो मैं वीड-, उस वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस वीडियो को जाके देखना, वहां पे मैंने पूरी क्लैरिटी दे रखी है कि शैल्बी का एक्चुअली क्या व्यू लग रहा है और कहाँ तक उसकी अपसाइड लग रही है। ठीक है, सो, अ, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं बेसिकली, अ, कल इंट्राडे में कौन से स्टॉक्स में मूवमेंट मिल सकती है मैं निकाल रहा था। सो, अ, अभी कुछ स्टॉक्स आए हैं रडार पे, मैं एक एक करके शेयर करता हूँ और, अ, let's see किस तरीके से उसमें मूव मिलती है। ये बेसिकली, अ, ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे के सारे स्टॉक्स खरीदने हैं, क्योंकि, अ, जो आपको लगता है कि यार ठीक है मेरे फेवरेट्स हैं या मेरे लेट से, अ, आपका लॉट साइज की लिमिट रहती है दो हज़ार ढाई हज़ार, आप उससे बड़े लॉट साइज में ट्रेड नहीं करते हो, तो, अ, उस लिमिटेशन वाले स्टॉक्स आप देख सकते हो कि हाँ ठीक है ये मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ ट्रेड करने में, मैं ये वाला स्टॉक ट्रेड कर सकता हूँ। So, uh, these are my personal views again, और, uh, मतलब these are not basically the recommendations जो मैं, मैं शेयर करूंगा। ठीक है, सो let's start, कौन कौन से स्टॉक्स हैं। सो, पहला स्टॉक जो मेरे रडार पे है, इसमें बहुत अच्छी वॉल्यूम थी आज, IDFC bank. Okay okay so IDFC bank ने आज वैसे ही बहुत बढ़िया मूव दिया। मैं इसका 15 मिनट्स का चार्ट खोलता हूँ, तो अगर हम इसके चार्ट को देखते हैं, देखो तो, अ, बेसिकली आईडीएफसी बैंक जहां खुला उसने एक पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन पे ये बार-बार 15 मिनट्स पे इसने सपोर्ट लिया और वहीं से ये बाउंस कर गया आकर के। ठीक है, अ, एक अपसाइड ऑलरेडी दे चुका है, बयालीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास, अ, ये गया था और अभी जो इसने एक्चुअली क्लोजिंग दी वो अपनी, अ, 41.40 पे दी। ठीक है, अ, फर्दर अपसाइड कहाँ तक लगती है अगर ये लेवल तोड़ देता है। ठीक है, वैसे तो प्रैक्टिकली मैं इसको थोड़ा सा शिफ्ट करता हूँ, I think ज़्यादा बेटर नंबर्स दिखेंगे।
ठीक है, इसको बड़ा कर देते हैं। ओके, सो आई थिंक अब नंबर्स भी थोड़े से क्लियर दिख रहे होंगे बिकॉज मैंने बहुत ज़्यादा जूम, जूम इन कर दिया है इसको। सो, uh, ओके, तो अगर ये 42 80 85 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो आई फील ये एक बारी 46 45 के लेवल से एक बार दिखा सकता है। बेस्ट बाय कहाँ पर रहेगा? बेस्ट अगर ये, अगर इस पॉइंट को रीटेस्ट करने के लिए आता है जहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया इस पर्टिकुलर पॉइंट को, दैट मींस 40 रुपीज के आसपास अगर ये एक बार रीटेस्ट करने के लिए आता है तो यहाँ पे अच्छा बाय रहेगा बिकॉज चांसेस ऐसे हैं कि इस तरीके से मूव दे। ठीक है, सपोर्ट जोन कहाँ पर है? सपोर्ट जोन बेसिकली इसका थर्टी एट, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव का जो रेंज है वो उसका सपोर्ट जोन रहेगा। ठीक है, so first, uh, stock is IDFC bank. Second stock देखते हैं कौन सा है। Second stock is National Aluminium. Okay, so National Aluminium, okay देखो यहाँ पे एक नेशनल एल्यूमिनियम का 15 मिनट्स में एक रेजिस्टेंस था। ठीक है, सेकंड टाइम ये वापसी फिर वो रेजिस्टेंस पे आया और फाइनली इसने रेजिस्टेंस ब्रेक कर दिया। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा अगर चार्ट को करता हूँ तो आई थिंक ज्यादा बेटर क्लैरिटी मिल जाएगी इसमें। ओके, प्लस अगर हम देखते हैं तो 15 मिनट्स यानी शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम में एक पोल एंड फ्लैग टाइप का पैटर्न बना रहा है और 15 मिनट्स में इसने ब्रेकआउट देने की कोशिश करी है। ठीक है, तो आज का इसकी जो क्लोजिंग है 47.10 पर है, हाई जो इसने बनाया 47.50 पे बनाया। यहाँ से अगर ये अपसाइड मूव करता है तो आई फील ये 48.70 फर्स्ट लेवल, अगर 48.70 का लेवल तोड़ देता है तो ऊपर मेरे को एक्सपेक्टेड है कि 51.50 के आसपास दिखा सकता है। ठीक है, ये लेवल है नेशनल एल्यूमिनियम का। ज़रूरी नहीं है कि इंट्राडे में हो सकता है एक दो दिन भी लग जाए आने में। सपोर्ट जोन्स कहाँ पर रहेंगे? बेसिकली अगर ये 45.70 का लेवल अगर नीचे की तरफ तोड़ देता है तो वहां से जो पैटर्न है वो निगेट हो जाएगा और जो अपसाइड मूव है वो थोड़े से आने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो अगेन आप, आपका जो रिस्क रिवॉर्ड आपको मैनेज करके उस तरीके से आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। ठीक है, so next stock is ACC. Okay, so again ACC का मैं आई थिंक इट्स बेटर कि मैं इसका आर्ली चार्ट खोलता हूँ बिकॉज आर्ली पे ही ये Breakout okay so ACC ने बेसिकली ट्रेंड लाइन पे ब्रेकआउट दिया आर्ली में। आज का जो इसकी क्लोजिंग है 1674 की है। बेस्ट बाय इसका जो बनता है वो बेसिकली इस लेवल पर ही आकर के बनता है, नीचे की तरफ, जो कि आएगा 1645 1645 से 1650 की रेंज अगर एक बार मिल जाती है तो आ, वो लेवल जो है बेसिकली इसका एक बेस्ट बाय रहेगा। सपोर्ट जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन्स हैं 1599 के नीचे अगर सस्टेन करता है तो आई थिंक वहां से निकल जाना चाहिए, बिकॉज जो पैटर्न है वो निगेट कर जाएगा और फिर अगेन ऊपर जाने में थोड़ी सी मुश्किल होती है। अगर सिक्सटीन फिफ्टी, फोर्टी फाइव के आसपास मिल जाता है तो अपसाइड कहाँ तक, फर्स्ट अपसाइड मेरे को एक्सपेक्टेड है कि 1700 के आसपास आ सकती है। 1700 का लेवल अगर एक बार तोड़ देता है तो 1750 के आसपास मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि second upside, but provided it has to cross 1700 odd levels, वहां के ऊपर अगर निकलता है तो seventeen, 1750, 1788, 89 मेरे को लगता है कि आ जाएगा। ठीक है, third, I mean sorry, fourth stock is Grasim. Grasim जो लोग मेरे को टेलीग्राम पे फॉलो कर रहे हैं, मैं टेलीग्राम का लिंक फिर से डाल दूंगा। जो लोग टेलीग्राम पे फॉलो कर रहे हैं उन्होंने देख लिया होगा, ग्रासिम मैंने ऑलरेडी बहुत नीचे के लेवल पे एक बार शेयर करा था, nine fifty two, nine fifty five के आसपास मैंने शेयर करा था, ऑलरेडी 984 हो चुका है। बट येस, मेरे को लगता है ग्रासिम में अभी भी थोड़ी स्टीम लेफ्ट है। ग्रासिम ने बेसिकली आज ही अपना वैसे भी ब्रेकआउट दिया है। ओके, सो बेस्ट बाय कहाँ पे बनता है, ठीक है, ग्रासिम का ना बेस्ट बाय एक्चुअली था ही वो 955 के आसपास, तो किसी वजह से अगर 955, 960 भी एक बार अगर रिटेस्ट करने के लिए आता है, अगर मिल जाता है तो वहां पे ग्रासिम को लिया जा सकता है। आ, ओके, मैं इसका डेली चार्ट खोल रहा हूँ। डेली चार्ट में मेरे को ये ऊपर जाते हुए 1040 तक लगता है, मतलब पहला जो इसका रेजिस्टेंस रहेगा वो 1015 के आसपास और सेकंड जो है वो 1040 पे टिकता है जाके। ठीक है, फर्दर इसको और रिव्यू करेंगे, बट बेस्ट बाय अभी भी मैं कहूंगा कि 954, 955, 960 तक भी अगर मिलता है तो I think it is a good buy, वहां पे अच्छा बाय बनता है वहां पे। ठीक है, last stock is IDFC limited. IDFC limited, okay, IDFC limited भी बेसिकली ना आ, मैंने पहले भी एक बार ये सब चीज़ डिस्कस करी है, तो ये एक स्क्वीजिंग पैटर्न बना रहा है, ऊपर से चलते हुए आ रहा है स्टॉक, नीचे की तरफ फॉल कर रहा है, एक पर्टिकुलर रेंज में जाके सपोर्ट ले रहा है और वहां पे पोजीशन को स्क्वीज कर रहा है। तो आज इसने अगेन 15 मिनट्स में इसने ब्रेकआउट दिया है।
ठीक है, अपसाइड ऊपर की तरफ कहाँ पर लगती है? देखो पहली अपसाइड मेरे को एक्सपेक्टेड है कि ये फोर्टी रुपीज़ के आसपास जाकर के टिकेगा। सेकंड अपसाइड जो मेरे को लगती है वो फोर्टी टू सिक्सटी फाइव नहीं, फोर्टी टू सिक्सटी के आसपास मेरे को लगता है कि वहां पे जाना चाहिए। सपोर्ट जोन्स क्या रहेंगे? सपोर्ट जोन इसके बेसिकली अगर थर्टी सेवन के नीचे अगर ये क्लोजिंग देता है, closing not daily closing, fifteen minutes की क्लोजिंग अगर थर्टी सेवन के नीचे देता है तो आई थिंक एग्जिट कर जाना चाहिए इसमें, तब थोड़ा सा पैटर्न निगेट हो जाएगा। सो, ये पांच स्टॉक्स हैं मेरे रडार पे, ये आ, आने वाले एक दो दिन के लिए वैलिड है। आ, ये जो व्यू है मतलब एक शॉर्ट टर्म व्यू है और प्लस इंट्राडे के लिए वैलिड है। नंबर्स वही वैलिड रहेंगे जो मैंने आपको शेयर करे कि अगर उस पर्टिकुलर एरिया में आता है, आई थिंक जो बेस्ट बाय रहेगा वो वहां पे रहेगा। सो आई थिंक आपको ये मेरा छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं कोशिश करता हूँ कि यार क्विकली बना दूं, रादर आई मीन बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करो, चीज़ों के बारे में डिस्कस करो और देन बताओ। इंट्राडे वाले views I think short term होने चाहिए। अगर आपको ये इंट्राडे व्यूज़ अच्छे लग रहे हैं जो मैं डेली बेसिस पे बना रहा हूँ, so please do like, share and subscribe the channel. अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करो, बिकॉज जितने सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे धीरे धीरे व्यूज़ मिलेंगे तो मेरे को ही मोटिवेशन रहेगा कि यार मैं डेली बेसिस पे वीडियो बनाते रहूँ। Okay, so one more thing, मैं एक वीडियो uh, बनाऊंगा जल्दी करेंसी के ऊपर, बिकॉज करेंसी के लिए भी बहुत ज़्यादा टेक्स्ट आ रहे थे। uh, वो उन लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगा बिकॉज जिनका छोटा कैपिटल है, दस बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार वाले कैपिटल वाले, वो करेंसी में कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो बहुत क्विकली बनाऊंगा उसका वीडियो मैं जल्दी। So stay tuned and thank you so much for watching. Good luck, good night.